नमस्कार, अंदर की बात के साथ मैं हूं हीना। संसद के मानसून सत्र की बात करें तो हंगामे के बीच सरकार के सामने कई अहम बिल पास कराने की चुनौती है। सत्रह दिन चलने वाले संसद के इस सत्र में सरकार ने इकतीस अहम बिलों को पास कराने की तैयारी की है। आइए जानते हैं ये कौन-कौन से बिल पास कराना चाहती है सरकार और इस सत्र में क्या-क्या होगा।
संसद का मानसून सत्र शुरू हो गया है। 11 अगस्त तक चलने वाला यह सत्र हंगामेदार हो सकता है। इसमें मणिपुर में दो महिलाओं को निवस्त्र करके घुमाने का मामला छाया पर रहने वाला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्र की शुरुआत से पहले ही इन मामले पर बयान दे दिया है। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए इस पूरे मामले पर सख्त प्रतिक्रिया दी। उधर विपक्षी दल मणिपुर के मुख्यमंत्री के इस्तीफे की मांग पर अड़े हैं। ऐसे में इस मानसून सत्र के भी हंगामे की भेंट चढ़ने की आशंका है। पहले जानते हैं सरकार क्या चाहती है। संसद के मानसून सत्र के दौरान सरकार की तरफ से 31 बिल को पेश किया जाएगा। सरकार कोशिश करेगी कि इन सभी को संसद के सदनों से जल्द से जल्द पास कराकर कानून का रूप दिया जाए। सरकार जानती है कि मणिपुर की घटना को लेकर काफी हंगामा होने वाला है। यही कारण है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद सत्र की शुरुआत से पहले ही इस घटना पर दुख और आक्रोश व्यक्त कर दिया। उन्होंने दोषियों पर कार्यवाही की बात भी की है। हालांकि विपक्ष मुख्यमंत्री वीरेंद्र सिंह के इस्तीफे की मांग पर अड़ा है। इसको लेकर संसद के दोनों सदनों में जबरदस्त हंगामा हो सकता है। फिलहाल लोकसभा और राज्यसभा दोनों की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित कर दी गई है। Bureau report, GST.
केंद्र सरकार ने बीते मई के महीने में दिल्ली के अधिकारियों की तैनाती और तबादले से जुड़ा अध्यादेश जारी किया था। अब सरकार इसका विरोध कर रही है। देखते इस रिपोर्ट में।
दिल्ली के अधिकारियों पर नियंत्रण से जुड़े केंद्र के अध्यादेश का मामला सुप्रीम कोर्ट ने पांच जजों की संविधान पीठ को सौंप दिया। चीफ जस्टिस सीजेआई ने कहा कि इस बात पर लंबी सुनवाई जरूरी है कि सेवाओं को अध्यादेश के जरिए दिल्ली विधानसभा के दायरे से बाहर कर देना सही है या नहीं। यह अध्यादेश केंद्र सरकार ने बीती 19 मई को जारी किया था। दिल्ली के एलजी की ओर से पेश हुए वरिष्ठ वकील हरीश साल्वे ने सुनवाई के दौरान कहा कि संसद में बिल पेश हो जाने के बाद अध्यादेश के मसले पर विचार की जरूरत ही नहीं रहेगी। इस पर सीजेआई ने कहा कि हम तब तक इंतजार नहीं कर सकते। दिल्ली सरकार के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने संविधान पीठ में जल्द सुनवाई की मांग की। केंद्र सरकार गुरुवार से शुरू हुए संसद के मानसून सत्र में इस अध्यादेश को लेकर विधेयक भी पेश करने वाली है। आम आदमी पार्टी इस अध्यादेश का पुरजोर विरोध कर रही है। आपके राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल इस अध्यादेश के खिलाफ समर्थन जुटाने के लिए कई विपक्षी नेताओं से मुलाकात भी कर चुके हैं। Bureau report, GSTV.
प्रशांत किशोर जनसुराज पदयात्रा के दौरान लगातार बिहार का दौरा कर रहे हैं। वहीं बुधवार को उन्होंने बिहार की राजनीतिक पार्टियों के फंडिंग को लेकर तीखे सवाल पूछे। प्रशांत किशोर ने डेप्यूटी सीएम से क्या पूछे कड़े सवाल। जनसुराज के सूत्रधार और चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर इन दिनों समस्तीपुर में पद यात्रा कर रहे हैं। इस दौरान वह लगातार लोगों को संबोधित कर रहे हैं। उन्होंने जेडीयू और आरजेडी पर तीखा हमला किया। उन्होंने कहा कि किसी भी बिहार के नेता जैसे कि आरजेडी, जेडीयू या किसी लोकल पार्टी के नेताओं से हिम्मत जुटाकर सवाल पूछा जाना चाहिए कि पार्टी कैसे चलती है। तेजस्वी यादव अपना बर्थडे प्राइवेट प्लेन में मनाते हैं, इसका पैसा कहां से आता है? नीतीश कुमार, तेज प्रताप और तेजस्वी यादव जनता को जवाब दे कि भैया तुम्हारे दल को चलाने के लिए पैसा आता कहां से है? आपका तो बिहार से बाहर कहीं कोई ठिकाना नहीं है। इन दोनों दलों के पास आधा आधा बिहार है। इसी गरीब बिहार को लूट कर ये अपनी पार्टी चला रहे हैं। जन सुराज के संस्थापक ने कहा कि बिहार में कोई ऐसा भाई का लाल नहीं है जो ये खड़ा होकर कह दे कि मैंने उनसे एक रुपया भी लिया हो। यहाँ एक कप चाय भी मैं किसी का नहीं पीता हूँ। अपना चाय, खाना, टेंट, तंबू, गाड़ी लेकर चलता हूँ। आप देख रहे हैं एक साल से मैं अपने खर्च पर चल रहा हूँ। Bureau report. विपक्षी एकता की स्क्रिप्ट लगभग दो फेज में तैयार हुई। इसे तैयार करने में कुछ नेताओं ने पर्दे के पीछे से भूमिका निभाई तो कुछ सीधे सामने आकर। आइए जानते हैं विपक्षी गठबंधन में कैसे साथ आए 26 दल।
340 दिनों तक चली लंबी कवायद के बाद विपक्षी एकता ने अब आखिरकार शक्ल लेना शुरू कर दिया है। बेंगलुरु में कांग्रेस समेत 26 दलों मीटिंग के बाद मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि उन्होंने गठबंधन का नाम रख लिया है। अब इस मोर्चे को भारतीय राष्ट्रीय विकास समन्वय गठबंधन इंडिया नाम से जाना जाएगा। सबसे पहले गठबंधन वाले राज्यों में समान विचारधारा वाले दलों से संपर्क साधा गया। उन पार्टियों से बात शुरू की गई जो पहले कभी कांग्रेस के साथ गठबंधन कर सरकार में रह चुकी है। इनमें सीपीएम, सपा, तृणमूल और पीडीपी जैसी पार्टियां प्रमुख है। नीतीश कुमार की सलाह पर ही विपक्षी मोर्चे की अगली मीटिंग मुंबई में रखी गई। महाराष्ट्र की सियासत में पिछले साल से ही उथल-पुथल मची हुई है। शिवसेना के बाद हाल ही में एनसीपी में टूट गई है। विपक्षी पार्टियां वहां मीटिंग कर मनोवैज्ञानिक बढ़त लेने के फिराक में है। विपक्षी मोर्चे में सपा, तृणमूल जैसे दलों को जोड़ने में नीतीश कुमार का रोल अहम है। माना जा रहा है कि नीतीश कुमार को विपक्षी मोर्चे में संयोजक का पद मिल सकता है। बेंगलुरु में कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने कहा कि मुंबई की बैठक में नाम तय हो जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, जीएस।
देश में 26 विपक्षी दलों का बनाए गए गठबंधन India Indian National Development Inclusive Alliance पर दिल्ली के बारह खंबा थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। किसने की शिकायत, क्या था कारण?
देश में 26 विपक्षी दलों द्वारा बनाए गए नए गठबंधन India Indian National Development Inclusive Alliance पर दिल्ली के बाराखंबा थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। शिकायतकर्ता डॉक्टर अवनीश मिश्रा ने इन पक्षों के खिलाफ आवश्यक कार्यवाही का अनुरोध किया है। शिकायत में कहा है कि इंडिया नाम रखने से भावनाएं आहत हुई है। शिकायतकर्ता ने 26 विपक्षी दलों के खिलाफ भारत के नाम के अनुचित उपयोग और चुनावों में अनुचित प्रभाव और छवि के लिए उक्त नाम के उपयोग के लिए शिकायत दर्ज कराई है। बेंगलुरु में 26 विपक्षी दलों के बीच बैठक हुई। इस बैठक में विपक्षी दलों के गठबंधन को Indian National Development Inclusive Alliance India नाम दिया गया है। दरअसल साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी दलों के बीच दूसरी बार बैठक हुई थी। इससे पहले बिहार के पटना में हुई थी। इंडिया नाम से बना विपक्षी दलों का ये गठबंधन कांग्रेस के नेतृत्व वाले यूपीए का एक नया वर्जन है। हालांकि इस गठबंधन में सीट बंटवारे और मोर्चे के लिए पीएम के चेहरे समेत कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर कोई निर्णय नहीं लिया गया है। Bureau report, GS. PM Narendra Modi और कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी के बीच संसद में मुलाकात हुई। दोनों नेताओं के बीच क्या बात हुई?
संसद के मानसून सत्र में आज पीएम नरेंद्र मोदी और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी की मुलाकात हुई। इस मुलाकात में दोनों नेताओं के बीच कुछ बातचीत भी हुई। इस दौरान सोनिया ने पीएम मोदी से सदन में मणिपुर वीडियो मुद्दे पर चर्चा की मांग भी की। कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि पीएम मोदी ने इस मुद्दे पर कहा कि वह इसे देखेंगे। चौधरी ने बताया कि सदन की बैठक आरंभ होने से कुछ देर पहले पीएम मोदी ने सदन में सत्ता पक्ष और विपक्षी सदस्यों की दीर्घा की तरफ जाकर नेताओं का अभिवादन किया। जब वह विपक्ष की दीर्घा के पास पहुंचे तो सोनिया गांधी के साथ उनकी थोड़ी देर बातचीत हुई। संसद सत्र के पहले दिन नेता आमतौर पर एक दूसरे का अभिवादन करते हैं। चौधरी ने कहा कि सोनिया गांधी ने पीएम मोदी से आकि वह मणिपुर मुद्दे पर सदन में चर्चा चाहती है। चौधरी ने कहा कि पीएम मोदी ने सोनिया गांधी से शायद इस बात की कल्पना नहीं की होती। पीएम मोदी ने सोनिया की बात सुनने के बाद कहा कि हाँ ठीक है, हम इसे देखेंगे। गौरतलब है कि संसद का मानसून सत्र शुरू हो गया है। ऐसे में मणिपुर घटना पर सोनिया की मांग एक तरह से विपक्ष की मांग हुई। Bureau report, GSTV.
Manipur में दो महिलाओं के साथ हुई बर्बरता के मुद्दे पर बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सरकार चर्चा के लिए तैयार है, ये हमारे लिए गंभीर विषय है।
मणिपुर में दो महिलाओं के साथ शर्मनाक हरकत पर कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी पार्टियों मोदी सरकार पर हमलावर है। विपक्षी पार्टियां पीएम मोदी से संसद में बयान देने की मांग कर रही है। इस बीच बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर विपक्षी पार्टियों पर सवाल उठाए।
कई प्रदेशों में भाजपा को बार बार जिताया गया है और नॉर्थ ईस्ट की अलग मिनिस्ट्री बनाई गई है और किस तरह से वहां विकास के काम हो रहे हैं आप भी जानते हैं। और मनमोहन सिंह 10 साल तक राज्यसभा में थे, आप 20 साल तक आसाम से थे, वहां क्या हुआ छोड़ दीजिए, उस पर बहस नहीं करेंगे। लेकिन आज मुझे कांग्रेस पार्टी से भाजपा के राष्ट्रीय मंच से सवाल जरूर पूछना है कि आप चाहते क्या हैं? संसद में सार्थक बहस चाहते हैं या रूल पर अपना ईगो चाहते हैं?
बीजेपी नेता ने आगे कहा, हम इस पर बहस चाहते थे लोकसभा में, संसद के दोनों सदनों में। ये हमारे लिए गंभीर विषय है, होना भी चाहिए। नरेंद्र मोदी की सरकार देश की बहन बेटियों की इज्जत के बारे में बहुत ही गंभीर और संवेदनशील है। किसी प्रदेश में हो लेकिन महिलाओं का सम्मान होना चाहिए। आज मुझे कांग्रेस पार्टी से भाजपा के राष्ट्रीय मंच से सवाल जरूर पूछना है कि आप चाहते क्या है? संसद में सार्थक बहस चाहते हैं या रूल पर अपना ईगो चाहते हैं? वहीं कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने ट्वीट किया, मानसून सत्र के पहले दिन संसद के दोनों सदन शोर शराबे में डूब गए। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मोदी सरकार मणिपुर में 3 मई के बाद के हालात पर संसद के अंदर प्रधानमंत्री के बयान और तत्काल चर्चा के लिए इंडिया की मांग पर सहमत नहीं हुई। Bureau report. महिला पहलवानों से उत्पीड़न मामले में बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह को बड़ी राहत मिली है। अदालत ने उन्हें जमानत देते हुए शर्त भी लगाई है। महिला पहलवानों से उत्पीड़न मामले में बृजभूषण सिंह को कैसे मिली बड़ी राहत?
महिला पहलवानों से उत्पीड़न मामले में बृजभूषण शरण सिंह को बड़ी राहत मिली है। उन्हें पच्चीस हजार रुपये के निजी मुचलके पर जमानत मिल गई है। जमानत देते हुए कोर्ट ने शर्त रखी कि बृजभूषण बिना बताए देश के बाहर नहीं जाएंगे, गवाहों को प्रभावित नहीं करेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक सुनवाई के दौरान दिल्ली पुलिस की ओर से सरकारी वकील ने अदालत से कहा कि आरोपियों पर कानून के मुताबिक मुकदमा चलाया जाए और राहत दिए जाने पर कुछ शर्त लगाई जाए। पहलवानों की ओर से पेश वकील ने आवेदन का विरोध करते हुए कहा कि आरोपी बहुत प्रभावशाली है। उन्होंने अदालत को बताया, जमानत नहीं दी जानी चाहिए, अगर इसकी अनुमति दी जाती है तो कड़ी शर्त लगाई जानी चाहिए। समय समय पर गवाहों से संपर्क किया गया है, हालांकि कोई खतरा नहीं है। पुलिस ने इस मामले में 1599 पन्नों की चार्जशीट दाखिल की है, जिसमें आरोपी बृजभूषण शरण सिंह और डब्ल्यूएफआई सेक्रेटरी विनोद तोमर के खिलाफ केस का जिक्र है। इस चार्जशीट में कुल 44 विटनेस है। चार्जशीट में कुल 108 लोगों के बयान भी दर्ज किए गए हैं, जिनमें से 15 लोगों ने पीड़ित रेसलर्स के समर्थन में बयान दिए हैं।
Bureau report, GSTV.